ये हनीवेल का थर्मोस्टेट है डिजिटल, जो कि 220 वोल्टेज का है। आप इसके मदद से fcu का फुल कंट्रोल वायरिंग बना सकते हैं, जो कि वीडियो में मैं समझाया हूँ किधर कौन सा वायर लगेगा। आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और हेलो गाइस, कैसे हो? ठीक हो गाइस? आज ये थर्मोस्टेट है हनीवेल का, जो डिजिटल है। ये हम लोग किसमें किसमें यूज़ कर सकते हैं, कौन सा कौन सा सिस्टम, जैसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं पैकेज हो गया, fcu हो गया, डक्टेबल स्प्लिट हो गया, एच हो गया, हम लोग इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये digital thermostat हनीवेल का है, जो कि ये इसका मॉडल नंबर है और ये 230 वोल्ट का है, 3 एम्पेयर तक यूज होएगा। तो आज इसका बारे में हम जान लेते हैं कि ये इसमें हम लोग वायर कहाँ पे एक्चुएटर और कहाँ पे fan high speed low speed medium connect करेंगे। तो ये इसका डिस्प्ले है, डिस्प्ले है, ये इसका कुछ मैनुअल बुक है और ये इसका मेन जो वर्किंग करता है इसमें प्रोग्रामिंग जैसे हम लोग इसमें सेट करेगा तो इसमें छोटा-छोटा रिले है जो कि हाई लो मीडियम के लिए ऑन ऑफ होता रहता है और एक्चुएटर के लिए भी है। और लाइन हम लोग कहाँ देंगे ये देख लेते हैं। तो हम लोग देख लेते हैं इसको। तो गाइज़ ये पहले हम लोग देख लेते हैं इसमें न्यूट्रल फेस कहाँ पे कनेक्ट करेंगे। जैसे इसको ऑपरेट होने के लिए न्यूट्रल फेस का ज़रूरत है, जो कि 230 वोल्ट चाहिए। अब देख रहे हैं थ्री, थ्री का नीचे एल है, इसमें हम लोग 230 का लाइन वोल्टेज देंगे और 6 का नीचे जो एन लिखा हुआ है इसमें न्यूट्रल देंगे, जो कि 230 वोल्ट का साथ में ही आता है। और ये तो होगा हमारा फेस देने के लिए सप्लाई की, जो कि ये ऑपरेट होएगा। दूसरा अभी देख लेते हैं फ़ैन का हाई लो मीडियम कहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो ये सेवन जी एच जो है इसका नीचे देखिए, ये इसमें हम लोग हाई स्पीड कनेक्ट करेंगे और 8 के नीचे जो जी एम है इसमें मीडियम स्पीड कनेक्ट करेंगे और नाइन के नीचे जी एल है जो इसमें लो स्पीड कनेक्ट करेंगे जो मोटर का होगा। अब जान लेते हैं इसमें कि हम लोग एक्चुएटर का कहाँ पे कनेक्ट करेंगे। आप देख सकते हैं इधर फाई है, फाई के नीचे डब्लू आई, ये डब्लू आई है जो ये एक्चुएटर ओपन होने के लिए, कूलिंग करने के लिए जैसे ओपन होना चाहिए एक्चुएटर, तो वो wire है इसमें लगेगा डब्लू आई में ओपन होने के लिए, एक्चुएटर ओपन होने के लिए डब्लू आई में wire लगाएगा। और एक्चुएटर जैसे कम टेम्परेचर रूम का आ गया, टेम्परेचर मेंटेन हो गया हमारा रूम का, तो अगर ये क्लोज होने का है तो एक्चुएटर को एक क्लोज होने के लिए भी wire चाहिए, सप्लाई चाहिए, तो हम लोग सी एच में कनेक्ट करेगा, जो कि हमारा टेम्परेचर रीच होने के बाद ये सी एच में सप्लाई आएगा, तो उस टाइम हमारा एक्चुएटर क्लोज हो जाएगा, तो कूलिंग बंद हो गया। और जैसे टेम्परेचर सेट पॉइंट से ज़्यादा हो जाएगा वैसे सप्लाई डब्लू वाई से आने लगेगा, तो एक्चुएटर जो है ओपन हो जाएगा, तो कूलिंग स्टार्ट हो जाएगा हमारा। तो गाइस आप लोग को नंबर बता दिया कौन सा नंबर में कौन सा किसका wire लगेगा, एक्चुएटर का काम है। और ये एक फ्यूज़ लगा हुआ है जो कि सेफ्टी पर्पज़ से दिया हुआ है। इसमें कुछ भी शॉर्ट सर्किट होता है तो ये फ्यूज़ पहले ख़राब हो जाता है, ताकि ये हमारा जो अंदर का है इसका रिले डायोड बाकी सब इलेक्ट्रॉनिक आइटम है वो ख़राब ना हो। फिर हम लोग मोटर सही करके नया फ्यूज़ लगा के ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये वीडियो में बस इतना ही आप लोग को बताने का था। अगर नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा तो उसमें फुल इसका wire kanect करके आप लोग को दिखाऊंगा कि ये एक्चुएटर का कहाँ लगा रहा हूँ, प्रैक्टिकली फुल करके मैं दिखाऊंगा।